हमें कहीं पे भी हमारे बॉडी पे, चेहरे पे कोई भी दाग है तो वो अच्छे नहीं लगते हैं, जिसे हम लोग pigmentation कहते हैं। कहीं Dark spots होते हैं तो हमें डर लगता है, तो हम ये वो क्लिनिक देखते हैं, बहुत सारी क्रीम्स, सोप्स इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे घरेलू उपचार भी हम लोग ढूंढने की कोशिश करते हैं। बट ये क्या होता है, what is this pigmentation, ये क्यों होता है, इसे हमें क्या मैनेज करने के लिए कौन सी टिप्स ज़रूरी होती है, ये सारी चीज़ें आसान भाषा में इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ। तो आखिर तक देखिए pigmentation क्या है, इसे क्यों होता है और इसको ठीक कैसे करें और इसके लिए कौन सी Homeopathy मेडिसिन्स, अ, हम लोग यूज़ करते हैं। सो देखते रहिए ये वीडियो। अब ये जो वीडियो हमने बनाया है वो स्पेशली hyperpigmentation के लिए है, जहाँ पे स्किन की डार्कनिंग होती है। हम लोग और एक वीडियो करेंगे जिसमें हम लोग Hypopigmentation की भी बात करेंगे। Pigmentation के मुख्य कौन से कौन से रीजंस है, कौन से कौन से कॉजेज़ हैं। चार सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। फर्स्ट है जेनेटिक्स, अगर घर में किसी को है तो आप भी प्रोन हो, आपको भी वो चीज़ हो सकती है। नंबर टू होता है सन एक्सपोजर। तीसरा है मेडिकेशन, कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं जो pigmentation बढ़ने के लिए मदद करती है। और चौथा उम्र होती है आपकी, जैसे उम्र होती रहती है आपकी स्किन डेलिकेट होती है, तो इसलिए कलर जो बढ़ने के लिए पिगमेंट होता है हमारे बॉडी में वो उसका प्रमाण ज़्यादा होता है और स्किन जल्दी से रिएक्ट करती है उस चीज़ को। और एक रीज़न है इसमें जहाँ पे फ्रिक्शन, अगर बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन हो रहा है, जो आप बहुत ज़ोर शोर से स्किन को घिस रहे हैं, नेक को घिस रहे हैं, सो वहाँ पे भी आपको डार्क स्किन होगी, because friction is also one of the reasons. अब अगर जहाँ पे हमने जेनेटिक्स की बात की, जो आपकी फैमिली में अगर किसी को हुआ है तो आपको भी होगा। हमारी बॉडी में ऐसी 125 जीन्स होती है जो हमारी स्किन टोन को या फिर स्किन की कलर को इन्फ्लुएंस करती है। और मेलेनिन ज़्यादातर जो डार्क स्किन वाले लोग होते हैं उनमें ज़्यादा पाया गया है then the lighter tone, जिनका लाइटर कलर होता है। अब अगर सन एक्सपोजर की हम बात करें तो सन एक्सपोजर में क्या होता है कि जितना यूवी रेज को हम लोग एक्सपोज होते हैं, बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए उसके अंदर का मेलानिन बढ़ना शुरू हो जाता है। जैसे ही यूवी रेज आते हैं, बॉडी से फ्री रेडिकल्स बनते हैं, वो दोनों मिला के ऐसी बायोलॉजिकल एंजाइम्स को बढ़ाते, बढ़ावा देते हैं जिससे ये चीज़ ट्रिगर करती है मेलानोसाइट्स को एक्टिव करने के लिए। और ये अगर एक्टिव हो गए तो बॉडी में मेलानिन की, अ, जो लेवल होती है वो काफ़ी बढ़ जाती है। अब इन सब प्रोसेस में जब मेलानिन बढ़ जाता है तो वो स्किन के सरफेस में आके बैठ जाता है और पैची फॉर्म्स में pigmentation फॉर्म होते हैं। अब तीसरा जो हमने कारण देखा वो है मेडिकेशंस। अब ऐसी कोई मेडिसिन्स है, कोई एंटीबायोटिक्स है और कुछ हार्मोनल मेडिसिन्स जैसे बर्थ कंट्रोल पिल्स होते हैं, जिस वजह से बॉडी में Pigmentation होना स्वाभाविक है। क्यों स्वाभाविक है? क्योंकि ये सारी जो दवाइयाँ होती हैं, ये सारे जो मेडिकेशंस होते हैं, इससे मेलानिन का सिंथेसिस बढ़ जाता है और इसीलिए डार्क पैचेस होना बहुत ज़्यादा नेचुरल है। इसलिए स्पेशली जो हार्मोन की दवाई लेते हैं during pregnancy, at the time of menopause, ये देखा गया है कि चेहरे पे pigmentation शुरू हो जाता है। इसको बटरफ्लाई रैश बोलते हैं, Melasma forehead पे भी होता है, टेम्पल एरिया पे भी होता है और face नोज़ के आसपास भी होता है। अब जब hyperpigmentation होता है या फिर स्किन की डार्कनिंग होती है तो कौन सी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए? सबसे ज़रूरी, जैसे रीजंस में बताया कि स्कन, सन का एक्सपोजर, जब आप सन में बहुत ज़्यादा आपको अगर काम होता है तो आपकी स्किन की हेल्थ आपको ही मेंटेन करनी पड़ती है। तो प्रॉपरली मॉइस्चराइज़ करना, सन, सनस्क्रीन अप्लाई करना, इसेंशियल जो चीज़ें होती हैं जैसे कैप पहनना, गॉगल्स पहनना, कवर्ड कॉटन लाइट कलर के क्लोथ्स पहनना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आपका बॉडी प्रोटेक्ट करने के लिए ही ये सारी चीज़ें जो मेलानिन का प्रोडक्शन होता है, यूवी रेज से बचने के लिए ये सारी की चीज़ें की जाती हैं। दूसरा, आप केयर कर सकते हैं जहाँ पे आप अगर स्किन की आपकी केयर कर रहे हैं तो डोंट बी सो रफ। बहुत बार जब आप face बहुत ज़ोर ज़ोर से घिसते हैं, नेक को ज़ोर ज़ोर से घिसते हैं, हाथों को ज़ोर ज़ोर से घिसते हैं, तो वो जो ट्रिगर होता है, जो ट्रॉमा आता है, जो फ्रिक्शन होता है, वो फ्रिक्शन की वजह से भी वहाँ पे डार्कनिंग हो, होना बहुत ज़्यादा स्वाभाविक है। इसीलिए स्किन के साथ भी आप जेंटल रहना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपको स्किन में कुछ एक्ने है या फिर कुछ एक्स्ट्रा ग्रोथ दिख रहा है छोटा-छोटा, या फिर स्किन का लेयर निकल रहा है, तो don't be very much in hurry कि आप उसको निकाल दो। जितना निकालोगे तो फ्रिक्शन क्रिएट होगा और आप जितना उसको ट्रॉमा क्रिएट कर रहे हो वहाँ पे डार्क स्पॉट होना भी it's a very natural process. Now homeopathy में pigmentation के लिए कौन सी कौन सी दवाइयाँ हैं? Homeopathy में भी सीपिया, नैट्रम म्यूर, सल्फर, थूजा, ये सारी दवाइयाँ होती है। और Berberis aquifolium is also one of the very good medicine for skin when it comes to skin. But please homeopathy medicine बिल्कुल अपने मन से नहीं लेना चाहिए, because it is a holistic treatment. So वहाँ पे सिर्फ not physical but emotional, mental भी देखा जाता है कि क्या है आपकी मेंटल स्टेटस, क्या है आपका ओवरऑल लाइफस्टाइल, उस हिसाब से आपको दवाई दी जाती है। तो रिकमेंडेड यही होगा कि आप रजिस्टर्ड होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर के पास जाएँ और उनसे ही ट्रीटमेंट लें। सो ये थी जानकारी pigmentation क्या होता है, स्पेशली hyperpigmentation क्यों होता है, कैसे आपको डील करना चाहिए और इसके लिए Homeopathy treatment क्या है। I hope आपको अच्छा लगा है। सो आप लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।